हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम बनाने जा रहे हैं bafla recipe काफ़ी इजी वे में। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Make sure please like, subscribe and share my YouTube channel. इसके लिए मैंने एक परात ली है, इसमें मैंने डाल दिया है आटा। ये मैंने थोड़ा मोटा आटा पिसवाया है बाफले के लिए। कभी भी आप bafla बनाएं तो उसके लिए दरदरा आटा लें या फिर आप आटे में सूजी में भी ला सकते हैं। उसके बाद मैंने लिया है one spoon salt, you can use according to your taste. उसके बाद मैंने ली है अजवाइन, ये मैंने साफ़ कर लिया और अच्छे से डाल दिए। इसके बाद लिया है थोड़ा सा जीरा। उसके बाद मैंने लिया है थोड़ा सा baking powder, sorry baking powder नहीं, बेकिंग सोडा लिया है मैंने, खाने वाला मीठा सोडा। इसके बाद मैंने इसमें डाला है ऑयल। इसमें आप ऑयल मौन के लिए थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा, जिससे कि आपकी बाटी काफ़ी अच्छी सॉफ्ट बनती हैं। इसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे, जिससे कि हमारा पूरा जो ऑयल है उसका मोन हमारे आटे में लग जाए। देखिए इस तरीके से हमारा आटा बनना चाहिए। अब हम इसमें पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट आटा गूँथ लेंगे। जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं उस टाइप का हम थोड़ा सा सॉफ्ट आटा गूँथ लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा आटा पिसवाया है मैंने, तो उसको फूलने के लिए रखेंगे तो वो अच्छी तरह से सेट हो जाएगा और जिस कंसिस्टेंसी का हमें आटे की नीड है बाफले में, उस कंसिस्टेंसी में आ जाएगा वो। मैंने और पानी डाल के उसे बिल्कुल आटा गूँथ लिया है, जैसे कि हम रोटी के लिए गूँथते हैं। आप देख रहे हैं, ये देखिए हमारा आटा गुथ चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा पानी लगा के चिकना कर लेंगे, जिससे कि अच्छा सॉफ्ट हो जाए ये। कभी भी आपको बाफले बनाने हो उसके आप आधे घंटे पहले आटे को लगा के रख दें, जिससे कि आधे घंटे में आटा आपका अच्छी तरह से सेट हो जाए। ये देखिए हम अच्छे से उसे गूँथ रही हूँ मैं। जितना आप इस आटे को मीड़ेंगे उतने अच्छे आपके बाफले बनेंगे। अब ये देखिए हमने पानी एक साइड बाउल बॉयल होने के लिए रख दिया है। अब आधे घंटे हो चुके हैं, हम हमारे आटे को और अच्छी तरह से चिकना कर लेंगे।
अब हम इसकी लोई लेंगे और बड़े शेप की बना रही हूँ मैं, आप छोटे शेप की भी बना सकते हैं। इसको अच्छी तरह से गोल कर लेंगे। ये देखिए, ये जनरली बाटी से थोड़े बड़े होते हैं बाफले। वन बाय वन करके मैं पूरे आटे के बना लूँगी। इसके बाद जो हमारा पानी बॉयल हो रहा था उसमें मैं वन बाय वन करके डाल दूँगी। अभी आटा हम जैसे ही डालेंगे, आटे की गोली जब हम डालेंगे इसमें, तब वो नीचे जाके बैठ जाएगी। लेकिन जैसे जैसे हमारे बाफले पकेंगे, हमारी जो बाफले हैं वो ऊपर आने लगेंगे, पानी में तैरने लगेंगे। आप इस तरीके से इसे कम से कम आधे घंटे या पच्चीस मिनट तो पानी में पकाएं ही। पकते पकते ये देखिए बीस से पच्चीस मिनट हो चुके हैं। अब मैंने इसे अलग से प्लेट में निकाल दिया है। इस तरीके से निकाल के मैंने अलग रख लिया, जिससे इसका सारा पानी एक तरफ हो जाए। और उसके बाद मैं एक साइड ओवन रख दूँगी गर्म होने के लिए। इसे मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है पाँच मिनट हाई फ्लेम में। इसके बाद हम सारे बाफलों को वन बाय वन करके इसमें रख देंगे। ये देखिए मैंने सारे बाफलों को रख दिया है वन बाय वन करके। इसके बाद इसे पकते हुए अभी पाँच मिनट हुए हैं और गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी हुई है और इसको मैं एक बार हल्का सा पलटूँगी। आप चिमटे का भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये देखिए बाफलों को पकते हुए मेरे पच्चीस मिनट हो चुके हैं और बाफले काफ़ी अच्छे सिक चुके हैं। इसके बाद मैंने इसे प्लेट में अलग से निकाल दिया है। अभी हमारे बाफले पूरी तरह से तैयार नहीं है। आप चाहें तो बाटी जैसे घी भी ऊपर से लगा के खा सकते हैं, ये सही पक चुके हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, इसको गैस में एक कढ़ाई में घी में इसको सेक लेते हैं। ये देखिए मैंने एक फ्राई पैन रखी हुई है, उसमें मैंने डाला है घी। जैसे ही घी हमारा मेल्ट हो गया है तो मैं वन बाय वन करके अपने बाफलों को सेकूँगी। अब देखिए दो बाफले तो मैं इसी टाइप तरीके से सेक रही हूँ, बट जनरली हम बाफलों को खाते हैं तो उसको काट के भी आप कर सकते हैं। देखिए मैंने पलट दिया, अब एक bafla मैं लूँगी। ये देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट बना है। इसको मैं नाइफ़ की हेल्प से बीच से कट कर लूँगी। ये देखिए कितना अच्छा bafla हमारा बना है, अंदर से भी अच्छा सिक चुका है। और इसको मैं अच्छे तरीके से गैस में रख दूँगी हमारी फ्राई पैन पे सिकने के लिए। ये देखिए कितने अच्छे से हमारे जो बाफले हैं वो सिक रहे हैं। गैस की फ्लेम मैंने स्लो रखी है। उसके बाद मैं पलटती जाऊंगी हमारे बाफलों को और हमारे बाफले तैयार हैं। आप इसे बाटी दाल भी कह सकते हैं। इसे हम भरते और दाल के साथ और सैलेड के साथ परोसेंगे। आप ज़रूर खाइए। इसके आप चूरमा के लड्डू भी बना सकते हैं। और हमारी चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Bye bye.